सब्सक्राइब कीजिए Royal Teacher को एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने के लिए।
समूह व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा योजना वर्ष 2021-22 के दिशा निर्देश ओटीपी आधारित होगा। इस बार फॉर्म प्रीमियम में भी है परिवर्तन। जी हाँ साथियों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि अप्रैल माह का जो वेतन मई में देय होता है, उसमें हम सभी की दो सौ बीस रुपये की समूह व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा की कटौती की जाती है। ये जो कटौती की जाती है, एक वित्तीय वर्ष में अगर किसी कर्मचारी की दुर्घटना में मृत्यु हो जाती है तो उनको बीमा कवर दिया जाता है, वो तीन लाख का है। लेकिन इस वर्ष वो जो दो सौ बीस रुपये की कटौती है उसका प्रीमियम बढ़ा दिया गया है। ये आप सभी जानते हैं, पहले भी दिशा निर्देश जारी हो चुके हैं। इस बार इस बारे में बताया गया था कि अगर आप प्रीमियम दो सौ बीस रुपये कटाते हैं तो बीमा धन आपका तीन लाख रहेगा, सात सौ रुपये कटाते हैं तो दस लाख रहेगा, चौदह सौ रुपये कटवाते हैं तो बीस लाख, इसी प्रकार इक्कीस सौ रुपये कटवाते हैं तो तीस लाख का बीमा धन आपका रहेगा। तो साथियों, ये प्रीमियम की राशि किस प्रकार कटवानी है वो भी जानेंगे, साथ ही इसके जो दिशा निर्देश है वो भी जारी जारी हो चुके हैं। यह है वो दिशा निर्देश जो निदेशक राज्य बीमा प्रावधान निधि विभाग की ओर से जारी किए गए हैं, जिसमें राज्य कर्मचारियों के लिए समूह व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा योजना के दिशा निर्देश दिए गए हैं। साथ ही इसमें बताया गया है कि कौन-कौन इसके पॉलिसी के अंतर्गत सम्मिलित हो सकेंगे और कौन कर्मी सम्मिलित नहीं हो सकेंगे। तो दोस्तों वीडियो में बने रहिए। यहाँ हम बात करेंगे प्रीमियम दर की। सबसे पहले तो प्रीमियम दर आप सभी को पता है और मैंने आपको बता ही दी है कि इस दर से अगर आप कटौती करवाते हैं तो आपका बीमा धन है तो इतना इतना मिलेगा। दिनांक एक पाँच दो हज़ार इक्कीस से तीस चार दो हज़ार बाईस की अवधि हेतु राज्य राजस्थान कैडर के अखिल भारतीय सेवाओं के अधिकारियों सहित समस्त राज्य कर्मचारियों पर समूह व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा योजना अनिवार्य रूप से लागू की गई है। उक्त योजना के अंतर्गत राज्य कर्मचारियों को, जिनमें जिला परिषद, पंचायत समिति के कर्मचारी एवं विभिन्न संगठनों के राज्य सरकार के प्रतिनियुक्ति पर कार्यरत कार्मिक भी शामिल है, विभिन्न दुर्घटनाओं में होने वाली क्षतियों और मृत्यु की जोखिम को बीमा कवर प्रदान करने के उद्देश्य से ये जो तालिका दी गई है उसमें चयन की एक श्रेणी आपको दी गई है कि आप उसमें से चयन कर सकते हैं। बीमा धन की समूह व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा राज्य कर्मी पॉलिसी राज्य बीमा प्रावधान निधि विभाग स्वयं के साधारण बीमा निधि कार्यालय द्वारा जारी की जाएगी। इसके अंतर्गत कौन-कौन कार्मिक सम्मिलित हो सकेंगे, बात करते हैं वे राज्य कर्मचारी जिनकी नियुक्ति तिथि 30 अप्रैल 2021 एवं इससे पूर्व है और उनका प्रीमियम दिनांक इकतीस पाँच दो हज़ार इक्कीस तक साधारण बीमा निधि के संबंधित बजट हेड में जमा हो गया है, दिनांक एक पाँच दो हज़ार इक्कीस से कवर माने जाएंगे। साथ ही वे राज्य कर्मचारी यानी राज्य कर्मी जिनकी नियुक्ति तिथि एक पाँच दो हज़ार इक्कीस एवं इसके पश्चात है और उनका प्रीमियम प्रोरेटा बेसिक पर साधारण बीमा निधि के संबंधित बजट हेड में जमा हो गया है, प्रीमियम जमा करने की तिथि से कवर माने जाएंगे। साथ ही ये जो कर्मचारी है वो नहीं माने जाएंगे, यानी इसमें सम्मिलित नहीं हो सकते। जैसे पुलिस विभाग के वर्दीधारी अधिकारी कर्मचारी जिनके लिए पृथक से जीपीए पुलिसकर्मी योजना संचालित की जा रही है, नगर पालिका, नगर निगम आदि संस्थाओं के कार्मिक, जिनके लिए पृथक से जीपीए योजना संचालित की गई है। इस योजना के संबंध में दिशा निर्देश दोस्तों बताए गए हैं कि उक्त योजना के अंतर्गत राज्य कर्मचारियों की प्रीमियम राशि ऊपर अंकित तालिका में किसी एक श्रेणी जिसका कार्मिक द्वारा चयन किया गया है, अप्रैल दे मई 2021 के वेतन से काटी जानी है। इसका जो चयन है वो कार्मिक द्वारा किया जाएगा। किस, वो किस प्रकार करेंगे उस वीडियो के लास्ट में आपको एक स्क्रीन मिलेगी दोस्तों, वीडियो का लिंक आपको पीछे मिल जाएगा। यह है वो वीडियो जो सभी राज्य कर्मचारियों के लिए आवश्यक S I P F G P A proposal, व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा कटौती मोबाइल से भी, यानी नाम दे रखा है न्यू GPA proposal kesebhare, तो इसमें आपको जानकारी मिल जाएगी। कर्मचारी को किस प्रकार करना है पूरी जानकारी दी गई है। साथ ही जिन डीडीओ के द्वारा पे मैनेजर पोर्टल पीआईआर से प्री पे मैनेजर पोर्टल के माध्यम से वेतन आहरित नहीं किया जा रहा है, उन डीडीओ के द्वारा बजट हेड में ई ग्रास सिस्टम के माध्यम से ई बैंकिंग अथवा ई चालान क्रिएशन का उपयोग कर इकतीस पाँच दो हज़ार इक्कीस तक प्रीमियम राशि जमा करवानी होगी। समस्त आहरण वितरण अधिकारी यानी डीडीओ यह सुनिश्चित कर लेंगे कि सभी कर्मचारियों अधिकारियों के अप्रैल के वेतन 2021 से बिल तैयार करते समय उसमें प्रीमियम की कटौती कर ली गई है। जिन कर्मचारियों का माह अप्रैल 2021 का वेतन किसी भी कारण से आहरित नहीं किया जा रहा है, उसके लिए निजी स्तर से प्रीमियम बजट हेड में ई ग्रास सिस्टम या ई बैंकिंग के माध्यम से या चालान क्रिएशन का उपयोग कर इकतीस मार्च दो हज़ार इक्कीस तक जमा करवाना अनिवार्य होगा। ई ग्रास का पता आप इस वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं। प्रस्ताव पत्र सभी अधिकारी कर्मचारियों से भरवाया जाना अनिवार्य है। आहरण एवं वितरण अधिकारी डीडीओ द्वारा सभी अधिकारी कर्मचारियों से एसआईपीएफ पोर्टल में प्रस्ताव पत्र पूर्ति करवाया जाना आवश्यक है। इसी के साथ समस्त अधिकारियों कर्मचारियों से प्रीमियम विकल्प भरवाया जाना अनिवार्य है। जिन अधिकारियों कर्मचारियों द्वारा प्रस्ताव पत्र पूर्व में एसआईपीएफ पोर्टल पर ऑनलाइन पूर्ति किए जा चुके हैं तथा जिनमें कोई संशोधन परिवर्तन किया जाना अपेक्षित नहीं है, उनसे केवल उपरोक्त तालिका में से किसी एक श्रेणी का विकल्प लिया जाएगा। जिन अधिकारी कर्मचारियों द्वारा प्रस्ताव पत्र ऑनलाइन नहीं भरा गया है, उनके द्वारा ऑनलाइन प्रस्ताव पत्र एवं प्रीमियम विकल्प अनिवार्य रूप से पूर्ति किया जाना आवश्यक है। समस्त आहरण एवं वितरण अधिकारी उनके अधीन समस्त अधिकारी कर्मचारियों के वेतन से नवीनीकृत योजना के अंतर्गत पे मैनेजर ई ग्रास पोर्टल के माध्यम से कटौती कर कटौती पत्र वेतन बिलों के साथ संलग्न कर कोष कार्यालय को प्रस्तुत करेंगे। बाकी जो दिशा निर्देश है दोस्तों ये सिर्फ डीडीओ के लिए है। हम ये ध्यान में रखेंगे कि जिन कार्मिकों की नियुक्ति तिथि तीस चार दो हज़ार इक्कीस एवं इससे पूर्व है, उन कार्मिकों के लिए प्रीमियम राशि दिनांक इकतीस पाँच दो हज़ार इक्कीस तक जमा करवाना जाना अनिवार्य है। साथ ही वेतन बिल चालान के लिए pay manager pay manager portal e GRAS portal के बजट हेड निम्नानुसार होगा, जैसे बीमा और पेंशन निधि के लिए दिया गया है राज्य कर्मचारी समूह बीमा योजना और राज्य कर्मचारी व्यक्तिगत दुर्घटना बीमा योजना के लिए ये बजट हेड दिया गया है। साथ ही एक बात का ख्याल रखें कि प्रीमियम प्रीमियम की राशि की जो कटौती कर की जानी है, कटौती करने से पूर्व अगर किसी कर्मचारी की मृत्यु हो जाती है तो संबंधित डीडीओ द्वारा प्रीमियम नहीं काटा जाएगा। पॉलिसी अवधि एक मई 2021 से प्रारंभ होनी है, तो जो कार्मिक 30 अप्रैल 2021 को सेवानिवृत्त हो जाएंगे उनके अप्रैल माह के वेतन में से प्रीमियम की कटौती नहीं की जानी है।
साथ ही दोस्तों, सभी राज्य कर्मचारियों के एसआईपीएफ पोर्टल पर जीपीए के प्रस्ताव हेतु भरे जाने की सुविधा उपलब्ध करवा दी गई है। कार्मिक अपनी लॉगिन आईडी पासवर्ड से फॉर्म की पूर्ति कर लेंगे और रजिस्टर्ड मोबाइल पर ओटीपी आधारित वेरिफिकेशन किया जाएगा। डीडीओ द्वारा जांच कर प्रस्ताव पत्र प्रीमियम विकल्प को अग्रेषित किया जाएगा। तो साथियों, ये थे GPA proposal से संबंधित, कर्मचारी से संबंधित कुछ दिशा निर्देश जो मैंने आपको बताए। धन्यवाद साथियों, वीडियो को जरूर लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। पास में आने वाले घंटी के बटन को जरूर दबाएं एजुकेशन संबंधी न्यूज़ तुरंत पाने के लिए।